उत्तर प्रदेश सीची सीटों की कहाली आपकी समिश डिया अपने दावा तो बहुत बड़ा कर दिया आज बहुत बड़ा दावा कर दिया, बहुत बड़ा नंबर दे दिया इस देश को अब मैं क्या करूँ जो नंबर मुझे जंता बताती है उसको रिकोर्ट करना मेरा काम है और वो मैं करता हूँ चलिए हमारे सबसे पहले तो अपने दर्शकों को ये बता दे कि हम लोगों ने भी बड़ी कोशिश की थी कि कुछ इनसे समझा जाए कुछ बताया जाए लेकिन इनों ने जो मेहनत की है इसके पीछे और जो नंबर्श है वो एक एक करके इमानदारी से अब सामने वो रखना चाते हैं अब हम चलते हैं उत्तर प्रदेश क्योंकि हमारे तमाम दर्शक इस समय उत्तर प्रदेश का इंतिजार कर रहे होंगे इसलिए अब एक्जेट पोल में बारी है सबसे आखरी और भारत के सबसे बड़े राज्ये उत्तर प्रदेश की और आप अपना दिल ठाम कर बैठिए उत्तर प्रदेश में लोगसभा की 80 सीटे हैं ये अपने आप में एक पूरे देश के बराबर है और एक तरफ समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस का इंडिया गडवन्दन है दूसरी तरफ है एंडिये और तीसरी तरफ है मायावती की बीएसपी जो अकेले ही चुनाव लड़ रही है उत्तर प्रदेश के अयुद्या में रामलला की प्रान प्रतिश्टा के बाद लोगसभा के चुनाव ये हो रहे बिल्कुल सुदीर देखे प्रदानमंती नरेंद्र मोदी, राहूल गांदी, स्मिती इरानी सब की नजरे थी कि ये तमाम दिगज तो यहीं पर लड़ रहे है ना अखिलेश यादव, डिंपल यादव, मतब नाम ले लीजे आज की politics में जो incumbent है, जो सबसे बड़े challenges है उस सभी यहीं से चुनावी मैदान में है सबने दूर्बीन की नजरे से देखा M.A.T. राइबरेली की seat को राइबरेली से आखिरकार राहूल गांदी यहाँ पर लड़े बायनाड में पर चुनावी मैदान में शुरू करते हैं सीधा नंबर ज्यादा यहाँ पर ज्यान देने की जरूरत है नहीं योगी आदितनात्मानिक गोरफ पर में हो गया जंदी से नंबर परसेंटेज एंडिये का वोट परसेंटेज अब मैं दबादेगे अगल गज़े परसेंट यानि स्टाटस को मताएं 49.98 परसेंट सिर्फ बीजेपी का था अपना दल का लगबग देड़ फीज़ दी था पचास परसेंट पिछली बार था बीज़े पी और आरेल्डी का भी करिब यह था तो पार एक दो फीज़े लेकिन आरेल्डी उदर सा क्योंकि यहां पर कॉंग्रेस और समाजवारी पार्टी का अलाइन से बीज़े लग से लड़ रही 39 परसेंट यानि बहुत अंतर है बहुत बढ़ा अंतर है अब सीधा सीट्स पर चलें चलते हैं सीधा सीट्स पर चलते हैं एक तम सस्पेंस खतम करते हैं आपके लिए आप को भी समझ में आ जाएगा यहां से क्या कहानी है यह देखिए एंडिया आप देखेंगे नहीं सेल नहीं लगी यह जंता का विश्वास है जो किसी पार्टी के पछ्च यह किसी नेता के पछ्च में साप नजर आ रहा है और पिछले बार से जब स्केशर करते हैं जो 64 सीते मिली थी एंडिया को क्योंकि उसकी बड़ी वज़े थी बीसपी और सपा ने साथ में चुनाव लड़ा था जो कि अपने आपने फॉर्मेडेबल गड़बंदन था और दोनों ने मिल के 40 और आरेलडी भी साथ में थी इस बार आरेलडी एंडीय के साथ चुनाव लड़ रही है बीस पी अलग चुनाव लड़ रही है और एस्पी और कौंग्रेस ने स कि वो हम लोग अगर आप खोल के दिखा दें एक बार तीन सवाल आपसे करूंगी मिस्टर गुपता उससे हमारे दर्शक समझ पाइंगी इंडिया का दिखा देते हैं इंडिया के सीट्स आपको दिखा रहे हैं सबसे बड़ा जो बीजेपी का मतलब अगर हम अलग कर दें अभी यहाँ पर एसपी है या कॉंग्रेस को भी सीटे आ रही है उसके अंदर आप देखेंगे तो मैं बता देता हूं बीजेपी को अकेले 64-67 सीटे बीजेपी के अलाइज जैसे की आरेलडी है वहाँ पे राजभर की पार्टी है उन सब को मिलाके 3-5 सीटे तो 70-72 हो गई है इंडिया कटबंदन को 8-12 सीटे जिसमें कॉंग्रेस को 1-3 सीटे अब यह बताईए समाजवादी पार्टी को 7-9 सीटे और अन्न को 0-1 सीटे यह वाला टाली एक बार दिखा दे हैं हमारे दर्शकों को अब अपने दर्शकों को जल्दी जल्दी से बता देते हैं कि ब्रेक अप क्या है तो ब्रेक अप में उत्तर प्रदेश में आप कह रहे हैं कि सट सट से 72 सीटे NDA को आ रहे हैं 64 से सट सट मतलब वो अपने 62 वाली परफॉर्मेंस से 2 से 5 सीटे उपर जा सकती हैं सिर्फ BJP अपने दम पर यह एक मतलब कम से कम इसके बाद यह आकलन होगा कि क्या राम मंदिर का असर हुआ अब जल्दी से आगे बढ़िए तो BJP की जो आलाइज है अपना दल 2 सीटे जो उनको मिलती हैं जिसमें मिरजापुर में खुद अनुप्रिया पटेल चुनावी मैदान में लड़ती हैं वो वहाँ पर जीती हुई दिखाई दे रही हैं और वहीं BJP के आलाइज को 3 से 5 रही है जो उन्होंने बागपत और विजनौर से कंटेस्ट हैं तो वो दोनों सीचे जीते हुए दिखाई दे रहे हैं यह वही है जहां पर जैन सिंग और अजीट चौदरी और अजीट सिंग ने अपनी चौदरी सीट पिछली बार गवादी थी इसी RLD ने मतलब अपनी सी अजीट सिंग पिछली बार नहीं बचा पाए थे जैन चौदरी नहीं बचा पाए थे वो बीजेपी के साथ मतलब यह एक नाचरल अलाइन्स शायद जनता ने समझा और वो पहुच गए है